हेलो व्यूअर्स, मैं हूं Kaushal Sharma, आपका स्वागत है Kaushal Sharma के इस यूट्यूब चैनल पर। व्यूअर्स, अभी पोस्ट ऑफिस की सभी स्कीम्स की एक हमने एक सीरीज चला रखी है, जिसमें हमने पिछले वीडियो में आपको टाइम डिपॉजिट स्कीम के बारे में विस्तार से बताया था। इस तरह से एक एक करके हम आपको सभी पोस्ट ऑफिस की स्कीम्स को आगे भी विस्तार से बताएंगे। तो आज की वीडियो में हम आपको एक अगली स्कीम के बारे में नए ब्याज और नए नियम के साथ हम विस्तार से आपको बताने जा रहे हैं। तो ये स्कीम है Monthly Income Scheme यानी कि MIS। इसको हम हिंदी में मासिक आय योजना के नाम से भी जानते हैं। तो अभी 1 अप्रैल 2023 से पोस्ट ऑफिस की सभी स्कीम्स के ब्याज दरों में बदलाव हुआ है। तो इस स्कीम में भी वित्त मंत्रालय ने ब्याज दर में बढ़ोतरी की है। इसके अलावा MIS scheme में कई नियमों में भी बदलाव हुए हैं और इसके जो लिमिट है उसमें भी बदलाव हुए हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि MIS scheme क्या है और इस स्कीम से हम कैसे फ़ायदा ले सकते हैं। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि इस स्कीम में कितने रुपए के निवेश पर कितना रिटर्न मिलेगा और हम ये भी देखेंगे कि, कि MIS scheme में जो भी ब्याज मिलेगा उसे अगर हम आरडी स्कीम में इन्वेस्ट कर देते हैं तब हमें कितने अतिरिक्त रुपए का फ़ायदा होगा और अगर सिंपल MIS scheme में इसको रखते हैं तो कितने रुपए का फ़ायदा होगा। दोनों को हम कंपैरिजन करके देखेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का होने वाला है। अगर इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE कर लें बेल आइकन के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को LIKE जरूर करना।
तो भैया सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Monthly Income Scheme में क्या होता है। तो अगर आप रिटायर पर्सन हैं या फिर आपके पास पहले से कुछ इकट्ठा पैसा पड़ा हुआ है और आप उस पैसे से कुछ निश्चित आय चाहते हैं तो ये स्कीम आपके लिए बहुत बढ़िया स्कीम है। इसमें जमा किया हुआ पैसा 100% सुरक्षित रहता है। इस स्कीम में आपको हर महीने पाँच सालों तक ब्याज मिलता है। तो इस अकाउंट को कोई भी इंडिविजुअली ओपन करवा सकता है या फिर अधिकतम तीन लोग मिलकर इसे जॉइंटली भी ओपन करवा सकते हैं। अगर 18 साल से कम उम्र का बच्चा खाता खुलवाना चाहते हैं तो इसे वो भी खुलवा सकते हैं, लेकिन उस खाते का संचालन बच्चे के माता-पिता या गार्जियन ही कर पाएंगे। अगर बच्चा 10 साल से ऊपर का हो जाता है तो वो खाते को खुद भी ऑपरेट कर सकेगा। इस स्कीम में मिनिमम एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम 9 लाख रुपए तक जमा कर सकते हैं। पहले अधिकतम की ये जो लिमिट थी वो साढ़े चार लाख रुपए की ही थी, अब इसको बढ़ाकर 9 लाख रुपए कर दिया है। और अगर आप जॉइंट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तब आप इसमें अधिकतम 15 लाख रुपए तक जमा कर सकते हैं, जो कि पहले ये जो लिमिट थी जॉइंट अकाउंट के लिए वो सिर्फ 9 लाख रुपए की ही थी। पोस्ट ऑफिस में ये स्कीम 5 सालों के लिए होती है, यानी एक बार इसमें पैसा इन्वेस्ट करने के बाद आप 5 सालों तक हर महीने की एक निश्चित आय पा सकते हैं। अगर इस स्कीम के ब्याज के बारे में बात करें तो अभी पोस्ट ऑफिस में Monthly Income Scheme पर 7.4% का ब्याज दिया जा रहा है।
और अगर Monthly Income Scheme में अगर समय से पहले पैसा निकालना चाहते हैं, यानी प्री मैच्योर विड्रॉल करना चाहते हैं, तो इस स्कीम से एक साल से पहले आप अकाउंट को बंद नहीं करवा सकते हो। अगर एक साल के बाद और तीन साल से पहले इसे बंद करवाते हैं तो दो परसेंट की पेनल्टी देनी पड़ेगी। और अगर तीन साल के बाद और पाँच साल से पहले बंद करवाने पर आपको एक परसेंट की पेनल्टी देनी होगी। तो ये तो हुआ प्रीमेच्योर विड्रॉल के बारे में। यहाँ पर MIS scheme के सुविधाओं की बात करें तो इसमें आपको नॉमिनी की सुविधा मिल जाती है, यानी किसी अपने को आप इसमें नॉमिनी बना सकते हो। आप अकाउंट खोलने से पहले या अकाउंट खोलने के बाद आप नॉमिनी बना सकते हैं। अगर आपका ट्रांसफ़र किसी और जगह हो गया है तो आप अपने अकाउंट को किसी दूसरे पोस्ट ऑफिस में ट्रांसफ़र भी करवा सकते हो। अब ये हम जान लेते हैं कि कितने रुपए के निवेश पर हमें कितना रिटर्न मिलेगा MIS में। तो अगर आप इसमें एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको हर महीने छह सौ सत्रह रुपए मिलेंगे पाँच सालों तक, यानी पाँच साल बाद आपको इसमें एक लाख सैंतीस हजार रुपए मिलेंगे। इसी तरह से अगर आप इसमें दो लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हैं तब आपको हर महीने बारह सौ तैंतीस रुपए मिलेंगे पाँच सालों तक। तो इस तरह से आपको पाँच साल बाद दो लाख तिहत्तर हजार नौ सौ अस्सी रुपए मिलेंगे। वहीं अगर आप इसमें पाँच लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हैं तब आपको हर महीने तीन हजार तिरासी रुपए मिलेंगे, थ्री थाउजेंड एट्टी थ्री रुपए मिलेंगे पाँच सालों तक के लिए। और अगर आप ये पैसे नहीं लेते हैं तो आपको अंत में पाँच साल बाद छह लाख चौरासी हजार नौ सौ अस्सी रुपए मिलेंगे। और वहीं अगर आप इसमें नौ लाख रुपए एक साथ जमा करते हैं तब आपको हर महीने पाँच हजार पाँच सौ पचास रुपए मिलेंगे पाँच सालों तक। अगर आप ये हर महीने नहीं लेते हैं तो आपको बारह लाख तैंतीस हजार रुपए मिलेंगे अंत में पाँच साल बाद मैच्योरिटी पर। अब ये हम जान लेते हैं कि MIS scheme से हम अतिरिक्त अमाउंट का फायदा कैसे ले सकते हैं, कैसे हम एक्स्ट्रा रुपए इसमें कमा सकते हैं। तो इसके लिए बस आपको पोस्ट ऑफिस में एक और अकाउंट ओपन करवाना पड़ेगा। तो वो अकाउंट है आरडी, यानी कि रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट। अगर आप MIS में मिलने वाले इंटरेस्ट को सीधे आरडी अकाउंट में जमा करवाते हैं तब आप MIS से अतिरिक्त रुपए का फायदा ले सकते हैं। तो जैसे अभी हमने आपको बताया था कि अगर आप एक लाख रुपए आप Monthly Income Scheme में जमा करते हैं तब आपको हर महीने 7.4% के इंटरेस्ट से छह सौ सत्रह रुपए मिलते हैं। तो इस MIS के इंटरेस्ट को आप आरडी अकाउंट में जमा करते हैं तब आपको एक्स्ट्रा छह हजार चार सौ छत्तीस रुपए का फायदा होता है। वहीं अगर आप इसमें दो लाख रुपए जमा करते हैं तब आपको दो लाख रुपए पर बारह हजार आठ सौ तिरसठ रुपए का अतिरिक्त का फायदा होगा। और अगर आप तीन लाख रुपए इसमें जमा करते हैं तब आपको इसमें उन्नीस हजार तीन सौ रुपए का एक्स्ट्रा का फायदा हो जाएगा। और इसी तरह से नौ लाख रुपए के MIS के इंटरेस्ट को आरडी में जमा करने पर सत्तावन हजार नौ सौ दो रुपए का अतिरिक्त का फायदा हो जाएगा।
तो व्यूअर्स, आप भी ऐसा करके देखिए और एक्स्ट्रा प्रॉफिट का फायदा जरूर उठाइए।
तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी तरह के और भी वीडियो आगे हम आपके लिए लाते रहेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दूसरों के लिए, जिससे कि इसका नॉलेज दूसरों को मिले। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लें बेल आइकन के साथ, जिससे जब भी हम नया वीडियो बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करेगा। और वीडियो से संबंधित कोई भी प्रश्न हो या कोई भी सुझाव हो तो हमें कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।